मेरा जनम हुआ तो तीन को मीद भूत आती थे मैं तुरे को जगा चायवन की खाती ही इतु है मार बजी मेरा जन्म हुआ राद भर मैं अंदोरे में खेलता था सबसें पाँंच बजी के बार तू रोगी अंदोरे के बार गोलता राती में किसी में एक साबने देखा नई सब लुग सो गए थे ये शोदमिया विचार करती है कनिया बोलता है बात सकते हैं, बार बजे तक हम सब लोग जाकते थे, फिर तो सभी भी नीद आ गई, लाला का जनम मेरे को बड़ाबर खबर भी नहीं पड़ी, कनिया सज बताना, तेरा जनम तेरे को याद आता है, बार कुष्टने मा के कान में कहा है, मैं या किसी को कहना नह कि गिद्राज की गुफामी है, एक बड़े भारी मातमारत है, वर्ष में एक ही बार भार आते हैं, वो मेरे गुरु है, मेरे को हुने एक मंत्र जिया है, मैं मंत्र जबता हूँ, मंत्र की एक माला करता हूँ, तो मेरा जनम मेरे को याद आने लगता है, मंत्र की मेरे दो माल में मंत्र जबता हूं। मैं गुरू ने मने को मंत्र दिया। इस अधा में बड़ी घोली थी। जो सरद हुदर है उसी के रुदर गरगोद में भगवान केलते हैं। कपट करने वाले से भगवान दूर देते हैं। जो मानों के साथ कपट करता है वह कंद भगवान के साभी कपट करें। मा को समझा दिया। मेरी गुरू ने मने मेरे को मंत्र दिया। इस अधा मा सभी को कहती है मेरी भूलोगी। रात्री में बार बज़े के बार लाना का जदम हुआ। रात बुर अंधिरे में खेलता था। इसी ने उसके सामने देखा नहीं। सब सो रहे थे। दक्सुन भारत में म्यानेश्वर भाराजू के। सोलह वर से के थे घीता जी के उपर भास ने लिखा। म्यानेश्वर भाराज ने कुछ से चोड़ा ही नहीं है। गीता जी के उपर भास ने लिखा है। स्रीकृष्ट श्याम क्यों है। क्यानेश्वर माराज बड़े ज्यानी है। उन्हों ऐसा वर्यमन किया है। जीव इस्ष्वर से दूर खड़ा है। जो दूर से दर्शन करता है। उसको भगवान में श्याम्ता दिखते है। न्यानी भग्त भगवान के चरा में जाते हैं। अत्यी समीत में जाते हैं। भगवान के साथ एक हो जाते है। न्यानी भग्तों के लिए भगवान प्रकाश में है। जो जीव भगवान का दर्शन दूर से करता है उसको इसा रखता है श्री यंग मेक के जिशा श्यां इस भी भगवान श्यां दिखते हैं ज्यानी भक्त भगवान के चरह में रहते हैं एक रूप हो जाते हैं दक्सिन महाराप में श्री एकनाथ महाराज हो भागवत के उपर टीका लिखी है एकनाथ महाराज का चरित्रभो दिव्य ज्यानी तो है भद तो हुदे है श्री कुरुष्ट न प्रेम में का रुदे पिगला हुआ ही रहता था देहका जगत का भान नहीं बहुत थोड़ी समय तक जयवान में आते थे एकनाथ महाराज ने वर्न किया है स्री कुष्ट स्याम क्यों है मानों का हुदे काला होता है शास्तों में वर्न है काम काला है क्रोज लाल है और लोग पीला है जो मन में आता है तब आंक में पीला जाती है। पो करत का रंग राल है। काम हुदय में होता है। माणों का हुदय काला ही होता है। के लुदय में काम है जो श्री कुरुष्ट का धियान करता एंक रहें से बालक पूलिहाँ करता है हरे Development के साथ प्रेव करता है उसके र१े की कालाज को भरॉषफ भगवन खीच लेते हैं भगत रुदय की कालाज भगवन फेक देते नहीं है अपने श्रीयंग में रखते इसलिए मालिक स्रीकु नुत्रास्यामौ hurt जया कृष्टा जया स्रीकृष्टा जया लाथे जया लाथे जया लाथे जाय कुष्णा, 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 जाय कुष्णा एगो मती गंदा मैया की रहे, एगो अरधन नाच की रहे, एगीरी राज धरण की रहे, द्वार का धिसकी रहे, एबाल कृष्ण नाल की रहे, शरदोत्फुल्वन निकाहा, वीक्षरं तुम् मनस्चक्रे, योगमायाम उपाश्रिता, परमात्माश्री कृष्ण का नामस्वरूप भागवत शास्त्रे, भगवान ने समसार में अपना स्वरूप च्छिपाया है, परमात्मा का प्रत्यक्ष दर्शन नहीं होता है, इसलिए भगवान की भक्ती करना बड़ा कठिन है, परमात्मा का प्रत्यक्ष दर्शन होगे, तो सभी जी पूजा करे, सेवा करे, दर्शन प्रत्यक्ष में नहीं होता है, भगवान ने अपना नाम प्रगट रखा है, भगवान का नाम और भगवान का स्वरूप दोनों एक हैं है, भगवान का स्वरूप जल्दी दिखता नहीं है, कजाज किसी को दर्शन होगे, उस स्वरूप को कुँँ पकड़ सकता नहीं है, आप नाम को पकड़ सकते हूँ, जहाँ नाम है, वहाँ भगवान को प्रगट होना हीं पड़ता, जगद भगवान के आधीन है, और भगवान नाम के आधीन, जहाँ नाम है, वहाँ भगवान प्रगट होते हैं, नाम के साथ प्रेम कर, जो भगवान के नाम के साथ प्रेम करता है, उसको भगवान पाथ करने से रोक लेते, पुन्य करना कठी नहीं है पाप छोड़ना बड़ा कठी नहीं मानो छोड़ा पुन्य करता है भक्ती भी करता है और पाप भी करता है मानो पाप नहीं छोड़ सकता है भगवान जिसको पाप करने से रोक ले उसी का पाप छोड़ता तुम्य करने में जीव स्वतंत रहे पाप छोड़ने में जीव परतंत रहे भगवान के नाम के साथ प्रेम करो नाम का ध्यान करो नाम का स्मरन करो नाम का जब करो भगवान आपको पाप करने से रोक दे सबसे बड़ा पुम्ले कौन है पाप जो नहीं करता वो महान पुम्ले करता आख से पाप नहोवे जीब से पाप नहोवे मन से पाप नहोवे जिसने पाप छोड़ दिया है वो महान पुम्ले करता पर्मात्मा के नाम के इसाद जो प्रेम करेगा उसी को भगवान पाप करने से रोक लेते भागवद भगवान स्रीक रुष्ट का नामस्वरूप है नाम की भक्ती करो नाम के साथ प्रीती करो आपका पाप छुड़ जाएगा जो नाम के साथ प्रीती करता है उसका मन शुद्ध होता है जिसका मन अती शुद्ध है अती शुद्ध मन भगवान में मिल जाता है अती शुद्ध मन भगवान से अलग नहीं रह सकता मन मलीन है इसी लिए इस्वर से अलग रेता है मन मलीन है इसी लिए समसार में रमता है जिसका मन अती शुद्ध है अती शुद्ध मन भगवान में मिल जाता है जिसका मन भगवान में मिल गया है उसी को गोपी कहते है मन जब मिलेगा तब भगवान में ही मिलने वाला है समसार के किसी जड़ वस्तु में आज तक किसी का भी मन मिला नहीं मन समसार में घूंटा है थोड़ा समय वहां रहता है वहां से हड़ जाता है ये फूल अभी सुन्दर लगता है मन वहां जाएगा मन फूल में मिलता नहीं थोड़ा समय वहां रहेगा फूल सुख जाता है तब मन वहां से हड़ जाएगा मन जब मिलेगा तब भगवान में ही मिलने वाला समसार के विश्यों में मन मिलता नहीं है मन फ़स जाता विलार में भी लोग ऐसा ही बोलते हैं इसका मन फ़स गया है मन मिल गया ऐसा ही बोलते मन भगवान में ही मिलता है घर के लोकों को मन देने की क्या जरूरत है मन भगवान को देना चाहिए किसी भी मानों को आपके मन की जरूर नहीं है मानों तो आपका धन माखता है मानों आपका तन माखता है भगवान मन माखते है भगवान को धन की जरूर नहीं है भगवान लक्षमी पती है परमात्मा जीव के पास मन माटते है मानो की भूल यही है मानो अपना मन भगवान को नहीं देता है मनस्त्री को देता है पुरुष को देता है परिराम में दुख्षी होता है मानो ऐसा दुगला है मानो अपने मन को भी नहीं समाल सकता तो दूसरे के मन को क्या समालेता मन किसी श्त्री को देना नहीं मन किसी पुरुष को देना नहीं घर के लोग मन माकते भी नहीं घर के लोग तो तौन और धन माकते किसी मानों को मन देने की जरूर नहीं है मन भगवान को दो एक दिन मन भगवान में मिल जाएगा दूज में शक्कर डालो तो मिल जाती है दूज में पत्थर डाल करके दूज को कोई गरम करे कभी पत्थर दूज में मिलता नहीं दूज और शक्र दोनों सजातिय तत्व है दूज में मिठास है और शक्र में भी मिठास है सजातिय सजातिय में मिल जाता है पच्छर में मिठास नहीं है इसलिए पच्छर कभी दूज में नहीं मिलता है मान समसार में कभी मिलता नहीं समसार जड़ है मन समसार के जैसा जड़ नहीं है मन एक सर में अनेक देश में जाता है मन अर्ध चेतन है मन के समसार में मिलता नहीं है मन समसार में फसता है मन जब मिलेगा तब भगवान में ही मिलने वादा जिसने अपना मन भगवान को दिया है जिसका मन भगवान में मिल गया है उसी को गोपी कत रास लीला भागवत का फ़ल है रास लीला में स्ट्रिय और पुरुष के मिलन की कता नहीं है शुद्ध जीव और इश्वर के मिलन की यकता है गोपी शब्द सुनने के बाद बहुत से लोकों को स्त्री का शरीर दिखता है गोपी का स्वरूप स्त्री शरीर के जैसा है गोपी में स्त्री तो नहीं है जिसको सौस्कुत भाषा का ध्यान है वो भागवत के श्रोकों से समझ सकता है गोपी में श्त्री तो नहीं है, शुक्रिव जी महारा आज वह नम करते हैं, जहुर। गुनमयम देहम सज्य प्रक्षी मिल बंधना। गुनमयम देहम जहुर। कितने स्रीमान लोग घर में शोभा के लिए लग्किन के फ़ल रगते हैं। लकड़ी से बना हुआ करेला रखते हैं। दूर से देखने पर इसा रखते हैं केला ही है। यह करेला है। आका तो केले के जैसा करे के जैसा दीखता है। लकड़ी से बना हुआ जो करेला है उसमें कड़वाश नहीं है। गोपी का स्वरू स्त्री शरीर के जैसा है, गोपी में स्त्रीत्व नहीं है, स्त्रीत्व और पुरुशत्व की जब पूर रिश्मती होती है, तभी गोपी भाव जाता है, आत्मा पुरुश नहीं है, आत्मा स्त्री नहीं है, स्त्रीत्व पुरुशत्व देह के भाव है, आत्मा प्रमात्मा का आउश है भगवान की भक्ति आईशी करो आपको कभी यादा दें कि इस्त्री जो श्त्री तो पुरुशत्य को भूर जाता है उस्ती को गोपी भाव जाता है गोपी सुद्धजीव है गोवि पिवती इटी गोपी गोवि ही इंद्रियाई ही भक्ति रसंपिवती संथ ऐसा मानते हैं मानो जिस इंद्रिय से भक्ति नहीं करता उस इंद्रिय से पाप होता है आक से भक्ति करो, जीब से भक्ति करो, मन से भक्ति करो, जो प्रतिक इंद्रिय से भक्ति करता है, उसी को गोपी करते हैं, जो देह भाव भुल गया है, जो सुद्ध जीवे वही गोती है, सुद्ध जीव इश्वर के मिलन की अकथा है, भागवत के प्रतिक अध्याय के समाक्ति में इसा लिखा है, पारमाउस्याम सम्विताया, जो परमाउसों की सम्विताया है, पारमाउस उसको करते है, जो परमात्मा के साथ एक रूप हुए, गोती परमाउस है, परमाउस है, इसका अर्चक कपड़ा भगवा किया है, ऐसा नहीं है, प्रेम सन्यास, वस्त सन्यास से भी श्रेष्ट है, जो परमात्मा के साथ अतीशे प्रेम करता है, प्रेम जब बहुत बढ़ जाता है तो प्रेम और प्रेमी और प्रियत्म दोनों एक हो जाते हैं साधान प्रेम में प्रेमी और प्रियत्म ऐसा भेदभा होता है साधान प्रेम में मैं और तू ऐसा द्वैत होता है प्रेम जब बहुत बढ़ जाता है तो मैं तू में मिल जाता है फिर मैं तू से अलग नहीं रेता है साधार भक्ती में भक्त और भगवान ऐसा भेद्वा होता है भक्ती जब अती से बढ़ जाती है तो भक्त भगवान से अलग नहीं रेता है फिर दोलों एक हो जाते हैं अती से भक्ती बढ़ती है तब भेद का विनाश होता है वेदाम्त के गरंथों में भेद का निशीद किया है और भक्ती शास्तर में भेद का विनाश किया है वेदाम्त काता है एक कही ब्रम्भतत्व सत्य है भगवाल में माया से जगत का भाष होता है लोग सिनेमा देखने के लिए जाते हैं वहाँ परदे के उपर अनेक चित्र दिखते हैं कभी-कभी ऐसा भी चित्र दिखता है बहुत जोर से वर्षादारा है समुदर उचलता है पहले हुआ है ऐसा चित्र दीखता है उप परदे का एक धागा भी गिल नहीं होता है कोरन कोरही लेता है कभी अईसा नहीं चित्र दीखता है हरुमान जी लंका जलाते हैं सब जल रहा है चित्र तो दीखता है उप परदे का एक धागा भी नहीं जलता है न्यानि पुरुषों का ब्रह्म प्रकाश्म, सर्वाधार, सर्वाजिष्ठान, सर्वसाक्षि चेतन है, उस चेतन ब्रह्मतत्व में माया से जगत का भास होता है, एक ही परमात्मा सत्य है, पड़े के उपर जिस प्रकार चित्र दिखते हैं, माया से भगवान में यह समसार दिखता है, जो दुरुष्य है, उसका नाश होता है, द्रश्टा का नाश कभी नहीं होता, ज्यान मारग में भेद का निशेद बताया है, और भक्ति मारग में भक्ति का भक्ति से भेद का वि बताया दोनों का लक्षे एक है साधन में थोड़ा फेर जीव भगवान से अलग हुआ है परमत्म को मिलना है भगवान के साथ एक होना है भागवत के शुनो को से शिद्ध होता है गोपी श्त्री नहीं है गोपी परमाउस है पति सुतान वयब भात्र बांधवान अति विलंग्यतें के अच्छु तागता है परमत्मा के लिए जो सब का त्याग करता है उसको परमव से कहते हैं श्री सीधर स्वामी ने प्रेटिका में लिखा है निवृत्ति परेयम पंचा अध्याई निवृत्ति धर्म का फोल है जीव और इश्वर दोनों का मिलन प्रवृत्ति धर्म का फोल है काम मानो जितनी प्रवृत्ति करता है प्राया काम शुक भोगन की दियर करता है प्रवृत्ति धर्म का फ़ल है काम और निवत्ति धर्म का फ़ल है राम परमात्मा को मिलना है गोपी परमहुशा है शुद्ज जीव इश्वर के मिलन की यह कथा है किसी स्त्री पुरुष के मिलं की कचा सुकदीर जी भाराज गंगा किनारे करने के लिए नहीं बैठे रास लीरा का मुख्य शुरोता परिक्सित है थोड़े समय में जिसका मरन होने वाला है जिसका मरन समीप में है उसको शुरुंगार की काम सुक की बाते अच्छी लगती है यह अलो कि दिव ये लीला है रास लीला में जिसको काम की वास आती है उसकी बुद्जी बिगड़ी हुई उसने सचसंद नहीं किया है गंगा किनारे शुकदीव जी महाराज यह कथा करते है शुकदीव जी महाराज केवल ब्रह्मध मियानी है ऐसा नहीं है शुकदीव जी महाराज की ब्रह्मध दुरुष्टी स्थिर हो गई ब्रह्मध मियानी होना बड़ा कचिन नहीं है ब्रह्मध दुरुष्टी स्थिर करना बड़ा कचिन है इस समय तो आप सभी ब्रह्मध ज्यानी संत के जैसे ही बढ़ते हो कितनी सांती रखते हो आप सभी को वंदन करने की इच्छा होती है मानों मूरक नहीं है सयाना मानों का ज्यान तिकता नहीं ज्यान को प्राप्त करना बढ़ा कथिन नहीं है ज्यानमें स्थिर देना बढ़ा कथिन है शुक्रिव जी महाराज की ब्रंभ दुरुष्ति स्थिर हो गई थी गंगा जी में सुन्दर देवकन्या अपसराय स्नान करती थी SOUND me. यहांसे जाते थे शुक्देव जी भाराज को खवर नहीं पड़ती, या कोई श्टिस नान कर रहे हैं शुक्देव जी महाराज जानते नहीं है, जगत में कोई पूरूर भी होता है जिसकी भरहमत उस्तिर है, उसको जगत भरहमत उपसे ही दिखता है शुकदेव जी महाराद यह कथा करते हैं जिसका मरन समीत में है वो परिक्षित कथा सुनने के लिए बैटा रासलीला में काम सुक का वर्णन नहीं है रासलीला में शुरुमवार का वर्णन नहीं है सुध जीन और इश्वर के मिलन की यह कथा झाल झाल